एक दिन, वो दोनों गाउं से थोड़ा दूर निकल गए और खेलते खेलते, उन में से जो बड़ा बच्चा था, दस साल वाला, वो इक कुए में गिर गया गिर गया और जोर जोर से चीखने चिलाने लग गया, क्योंकि उसको तैरना नहीं आता था अब जो दूसरा बच्चा था, छोटा था, छे साल का, उसने अपने आसपास में देखा और उसको कोई नजर नहीं आया, उसको कोई नहीं देखा, जिसको क्यों बुला सके हल्प के लिए और फिर उसकी नजर पड़ी एक बाल्टी पे, जिसमें एक रसी मंदी हुई थी अब यहां तक तो ठीक था, यहां तक यह कहानी समझ आती है, लेकिन हुआ क्या, कि जैसे ही है दो बच्चे, जब दोनों एक हो गए, जब भार आये और आकर करके गले मिल रहे, रो रहे, और खुश हो रहे, एक तरफ उनको डर भी लग रहा था, डर था कि अब गाउं अब एक बाल्ती, पानी से भरी हुई, वो ठा सके, तो इतने बड़े बच्चे को इतनी उपर खीशना तो बहुत दूर की बात है, लेकिन एक आदमी था उस गाउं में, उसने विश्वास कर लिया, उनको सब रहीम चाचा कहते थे, उस गाउं के, सबसे समझदार और सबको लगा कि यार ये कभी जूट नी बोलते हैं, अगर ये कह रहे हैं तो जरूर कोई ना कोई बात होगी, कोई ना कोई वज़े होगी जिस वज़े से ऐसा कह रहे हैं, और फिस सारे गाउंवाले एक अखटे हो करके उनके पास में गए, और जा करके बोले कि देखो जी कैसे किया, बच्चा बता तो रहा है, इसमें मैं क्या बताओं, तो सारे गाउंवाले उनकी शकल देख रहे हैं, फिर कुछ देर बाद वो बोले, कि सवाल ये नहीं है, कि वो छोटा सा बच्चा ये कैसे कर पाया, सवाल ये है कि वो ये क्यों कर पाया, कि उसके अंदर इतन आने वाला कि तू ये नहीं कर सकता,